महल का नाम सुनते ही दिमाग में एक भव इमारत का ख्याल आता है ऐसी मारत जिसका बड़ा सा मुख्य द्वार होता है लेकिन पस्चिम बंगाल में खुबसूरत महल है और इस महल के अंदर जाने के लिए एक दो नहीं बलकि पूरे एक हजार दरवाजे है हजार द्वारी नाम से मशूर ये महल अपने एतिहासिक चमक के लिए बहुत प्रसद्ध है आज हम आपको बताने जा रहे हैं इस महल से जुड़ी कुछ खास बातें पस्चिम बंगाल के मुर्शुदाबाद में बने इस महल को पुराने जमाने में कोठी के नाम से जाना जाता था इस महल को फेमिस आर्किटेक्ट माक लियोड डंकन द्वारा बन बाये क्या था इस महल की खुब सूर्थी को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं भागी रती नदी के किनारे बसे इस तीन मंचले महल में 114 कमरे और 180 दर्वाजे बने हुए हैं बागी के 900 दर्वाजे आबासी मगर पत्थर के बने हुए हैं इन्ही के कारण हमलावर भ्रमित होकर पकड़े जाते हैं 41 एकर तक फैले हुए इस महल में नवाब अपना दर्वार लगाने आया करते थे इस महल के म्यूजियम में 4742 पुरह वस्तुए रखी हुए हैं लेकिन टूरिस्ट के लिए 1034 ही प्रदर्शित की गई हैं इसके लावा आप यहाँ पर 2700 से अधिक हतियार और विंटेश कारू का अद्भुत संग्रह देख सकते हैं लेकिन इने देखने के लिए आपको स्पेशल पर्मिशन ले ली पड़ेगे लेकिन अधिक हैं